Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel career tech funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में एक नई अपडेट निकल कर आ रही है CITS entrance exam 2024 के रिगार्डिंग। जो एंट्री क्वालिफिकेशन है उसमें एक बड़ा बदलाव किया गया है। कह सकते हैं एक तरह की ये बैड न्यूज़ होने वाली है आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए। तो क्या यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन में बदलाव किया गया है, क्वालिफिकेशन में बदलाव क्या किया गया है कि आपको इसमें एक्सपीरियंस ऐड कर दिया गया है CITS करने के लिए अब एक्सपीरियंस की ज़रूरत होगी। क्या सभी स्टूडेंट्स के लिए एक्सपीरियंस चाहिए? तो बिल्कुल भी नहीं, सिर्फ एक्सपीरियंस आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए मांगी गई है। ठीक है, जो बी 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 बीटेक वाले स्टूडेंट्स हैं CITS करना चाहते हैं उनको एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। जो डिप्लोमा स्टूडेंट्स हैं CITS करना चाहते हैं उनको भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। सिर्फ आईटीआई स्टूडेंट जो भी आईटीआई करके CITS करना चाह रहे हैं उनके लिए यहाँ पर एक्सपीरियंस ऐड की गई है। अब हर ट्रेड की एक्सपीरियंस अलग-अलग है, उसके बारे में यहाँ पर वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, कहाँ का जो एक्सपीरियंस है वो मान्य होगा, सारा कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे CITS से जुड़ी हर एक सही अपडेट आप तक समय पर पहुंचती रहे। यहाँ पर ट्रेड कौन-कौन से एप्लीकेबल है CITS के लिए उसके बारे में भी यहाँ पर डिटेल में बताया जाएगा। तो सबसे पहले ट्रेड वाइज बात कर लेते हैं। आ, जो आर्किटेक्चरल ड्रॉट्समैन ट्रेड है इसके लिए क्या मांगा गया है, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, डिग्री आपके पास होनी चाहिए architecture from A I C T U G C recognised engineering college university, यानी आर्किटेक्चरल में आपके पास डिग्री होना चाहिए या फिर अथवा तीन साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए आर्किटेक्चर आफ्टर क्लास टेंथ, दस, दस के बाद जो है दसवीं के बाद तीन साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए आर्किटेक्चरल में। और या फिर आप ई एक्स सर्विस मैन रहे हों इंडियन आर्म्ड फोर्स में, पंद्रह साल आपने सर्विस की हो और आप CITS करना चाहते हैं तो आपके लिए भी यहाँ पर एलिजिबिलिटी है। ये एक अच्छी चीज़ यहाँ ऐड की गई है कि ई एक्स सर्विस मैन जो भी है, क्योंकि CITS करने की जो अपर एज है वो, अ, यहाँ पर, अ, एज, अ, बाउंडेशन नहीं रखी गई है, सिर्फ मिनिमम एज है कि 18 साल आपकी, अ, मिनिमम एज होना चाहिए और अपर एज लिमिट की कोई लिमिटेशन नहीं है। और फिर लास्टली यहाँ पर जो, अ, आईटीआई स्टूडेंट्स हैं, दसवीं के बाद आपने दो साल जो है N T C N A C pass किया हो, यानी दो साल का आपके पास आईटीआई हो आर्किटेक्चरल ड्रॉट्समैन में। प्लस यहाँ पर जो बड़ा मुद्दा है वो क्या है, एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको रिलेटेड ट्रेड में, ठीक है। अगर आपने आर्किटेक्चरल ड्रॉट्समैन से आईटीआई किया है तो आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप CITS का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह सभी ट्रेड में आपको देखने को मिलेगा। रिलेटेड ट्रेड में आपके पास डिग्री होना चाहिए या फिर रिलेटेड ट्रेड में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या फिर आपके पास आईटीआई हो रिलेटेड ट्रेड में प्लस एक साल का एक्सपीरियंस। जो आईटीआई कोर्सेज एक साल के ड्यूरेशन के हैं, ठीक है, जो भी आईटीआई कोर्सेज एक साल के ड्यूरेशन के हैं उनके लिए एक्सपीरियंस कितने साल का चाहिए, उनके लिए एक्सपीरियंस दो साल का चाहिए, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। जो भी ट्रेड एक साल की ड्यूरेशन के होते हैं आईटीआई को, उनके लिए दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। और जो ट्रेड एक साल दो साल के ड्यूरेशन के होते हैं, जैसे जितने भी Technical ट्रेड हैं वो दो साल के होते हैं, फिटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, ये दो साल के ट्रेड होते हैं, तो इनके लिए एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए। और जो ट्रेड एक साल के ड्यूरेशन के होते हैं आईटीआई में, जैसे कॉस्मेटोलॉजी हो गया, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी हो गया, ड्रेस मेकिंग हो गया, केटरिंग एंड हॉस्पिटैलिटी हो गया, ठीक है, तो इनके लिए जो एक्सपीरियंस रखा गया है वो आपको दो साल का एक्सपीरियंस रखा गया है। जैसे आप यहीं पर देख सकते हैं केटरिंग एंड हॉस्पिटैलिटी में अगर आपने दसवीं के बाद केटरिंग एंड हॉस्पिटैलिटी में आपने आईटीआई किया है तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा दो साल का ड्यूरेशन का किया है तो भी आपको एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा, ठीक है। इसी तरह सभी ट्रेड के जो हैं एक्सपीरियंस यहाँ पर दिखाए गए हैं। जैसे वुड वर्क टेक्नीशियन ट्रेड है तो इसमें आपने आईटीआई अगर किया है तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस रहेगा, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर कंप्यूटर एडेड एम्ब्रॉयडरी है, ये भी एक साल का, ये भी एक साल का कोर्स होता है आईटीआई में, तो इनके लिए भी यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस ऐड किया गया है। सीएचएनएम हो गया, computer hardware and network maintenance, तो ये भी कोर्स जो होता है वो ये जो कोर्स होता है ये एक साल का होता है, तो इसमें भी दो साल का एक्सपीरियंस इस ट्रेड में आपके पास होना चाहिए। और इसी तरह जो भी ट्रेड हैं, जैसे कॉस्मेटोलॉजी हो गया, तो कॉस्मेटोलॉजी में कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। आप, अगर आपने डिग्री किया है, ठीक है, कॉस्मेटोलॉजी में या फिर hair and skin care trade से या फिर beautician course from recognised board या यूनिवर्सिटी में आपने डिग्री लिया है तो आप C I T S form apply कर सकते हैं। या फिर आप एक सर्विस मैन रहे हैं, इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में पंद्रह साल के लिए आपने वर्क किया है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर तीन साल का आपके पास डिप्लोमा है कॉस्मेटोलॉजी या हेयर स्किन केयर में, ब्यूटिशियन कोर्स आप है तो आप जो है यहाँ पर इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकती हैं CITS कोर्स के लिए। अगर आपने दसवीं के बाद कॉस्मेटोलॉजी ट्रेड से आईटीआई किया है, आईटीआई चूँकि इसमें एक साल का कोर्स ड्यूरेशन होता है तो आपको यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस कॉस्मेटोलॉजी में होना चाहिए। अब बात यहाँ पर ये आ जाती है, इसी तरह फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी में भी है, वो भी एक साल का कोर्स होता है, उसमें भी आपको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा। अब बात आती है कि एक्सपीरियंस मान्य कहाँ का होगा, ठीक है, क्योंकि आईटीआई तो हमने कर लिया, अब जितने Technical ट्रेड हैं जैसे फिटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, एमएमबी हो गया, डीजल मैकेनिक हो गया, तो इनके लिए एक्सपीरियंस के लिए आ, किसी भी ये कंपनी में जाकर काम कर सकते हैं, अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं, उनका यहाँ पर एक्सपीरियंस काउंट हो जाएगा। एक साल अगर उन्होंने अप्रेंटिसशिप कर लिया है, ठीक है, एक साल का अप्रेंटिसशिप कर लिया है, जैसे फिटर ट्रेड की हम बात कर लेते हैं, फिटर ट्रेड की क्वालिफिकेशन, जैसे यहाँ फिटर ट्रेड में लिखा हुआ है कि या तो आपके पास डिग्री हो मैकेनिकल से, आपने प्रोडक्शन इंजीनियरिंग से आपने बीटेक कर रखा है या बीई कर रखा है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। या फिर तीन साल का आपके पास डिप्लोमा हो किस ट्रेड में, मैकेनिकल ट्रेड में, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग ट्रेड में, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, CITS कर सकते हैं। या फिर आपने टेंथ के बाद आईटीआई किया है, दो साल का कोर्स ड्यूरेशन होता है फिटर का, तो आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो इनके लिए क्या है फिटर ट्रेड वालों के लिए कि ये अगर एक साल कहीं पर अप्रेंटिसशिप किए हैं आईटीआई के बाद, तो उनका यहाँ पर एक्सपीरियंस में काउंट हो जाएगा कि एक साल का इनके पास एक्सपीरियंस है, ठीक है। या फिर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एज अ वर्क इन्होंने काम किया है तो उसका भी सर्टिफिकेशन यहाँ पर एक्सपीरियंस के रूप में काउंट किया जाएगा। अब बात आती है जो नॉन Technical ट्रेड हैं, जैसे कॉस्मेटोलॉजी हो गया, तो ये ट्रेड जो है ये कहाँ से एक्सपीरियंस ले आएंगे, ये इनके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कहाँ से आएगा, ये एक बड़ा मुद्दा हो जाता है। अगर इसी निमी वाले, निमी जो है इसमें एक्सपीरियंस काउंट कर रही है CITS के लिए, तो CITS के लिए कॉस्मेटोलॉजी ट्रेड से एक्सपीरियंस आप कहाँ से ले सकते हैं?
तो ऊपर से यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस रखा गया है, एक साल का एक्सपीरियंस वो भी नहीं कि जो सर्टिफिकेशन कोर्स पार्लर में किया जाता है, मान लीजिए वहाँ पर आठ महीने का कोर्स होता है, एक साल का कोर्स होता है, सर्टिफिकेशन कोर्स होता है, एज अ ब्यूटी पार्लर में आप वर्क कर रही हैं तो सीख रही हैं तो तो वो भी आपका काउंट यहाँ पर नहीं करेंगी ये, क्योंकि इन्होंने साफ साफ लिखा है कि ये दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। दो साल आपने कहीं पर सीखा हो, कहीं पर सर्टिफिकेशन कोर्स किया हो, जैसे फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी ही है तो आपने कहीं पर आपने एज अ फैशन डिज़ाइनर कहीं पर वर्क किया हो तो उसका यहाँ पर सर्टिफिकेशन आप आपसे डीवी में, यानी CITS आप एग्ज़ाम तो दे लेंगे, लेकिन देने के बाद जब डीवी होगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो वहाँ से आपके पास जो है ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, अदरवाइज़ आपको वहाँ से निकाल देंगे। तो अब बड़ा मुद्दा यही हो जाता है। तो आज के वीडियो में तो मैं बता रही हूँ कि एक्सपीरियंस आप किसी पार्लर से ले सकती हैं, पार्लर जहाँ सर्टिफिकेशन कोर्स होता हो, जहाँ पर रजिस्टर्ड जो पार्लर होते हैं, सर्टिफिकेट जो देते हैं, वहाँ से अगर आप सर्टिफिकेट बनवा पाएँ तो वहाँ से कर सकती हैं। अदरवाइज़ कल मैं निमी को मेल करूँगी या फिर निमी से पर्सनली कॉल पर भी बात करूँगी और वहाँ मैं पूछूँगी कि कॉस्मेटोलॉजी या फिर स्विंग टेक्नोलॉजी जितने भी नॉन Technical ट्रेड हैं उनके लिए दो साल का एक्सपीरियंस कहाँ का आप मान्य करेंगे। तो ये साफ-साफ मैं मेल के थ्रू या फिर कॉल के थ्रू उनसे बात करके ये चीज़ मैं पूछें पूछूँगी और नेक्स्ट वीडियो में आपको ये अपडेट प्रोवाइड कर दूँगी कि किस तरह का एक्सपीरियंस वो मान्य करेंगे अपने सर्टिफिकेट में, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो आ, समझ में आ गई होगी, ये बात समझ में आ गई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो इन्फॉर्मेशन तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह की CITS से जुड़ी हर एक अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।